भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाक्षियों, मेरे परिवारजन, आज वो शुब घड़ी है, जह हम देश के लिए मर मिटने वाले, देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले, आजीवन संगर्श करने वाले, फांसी के स्टक्ट पर चड़कर के भारत माता की जय के नारे लगाने वाले, अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये परव है, उनका पुन्य समर्ण करने का परव है, आज हदी के दिवानों ने, आज हमें, आज हदी के इस परव में, स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है, ये देश उनका रणी है, ऐसे हर महापुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहाव्यक्त करते हैं, मेरे प्यारे देश वास्यों, आज जो महानुभाव, रास्त रक्षा के लिए, और रास्त निर्मान के लिए, पूरी लगन से, पूरी प्रतिवर्द्धा के साथ, देश की रक्षा भी कर रहे हैं, देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं, क्याए वो हमारा किसान हो, हमारा जवान हो, हमारे नवजवानों का होसला हो, हमारी माता और बहनों का योगदान हो, दली थो, पीडी थो, शोसी थो, वंची थो, अभावा के बीज भी, प्रतंत्र ता के प्रतिवर्द्धी निस्टा, लोग तंत्र के प्रतिवर्द्धी श्रध्धा, कि पूरे विश्व के लिए एक प्रेरख घटना है, मैं आज ऐसे सभी को आदर पुर्वक नमन करता हूं, सारे देश्वासियों, इस वर्ष और पिछले कुछ वर्षों से, प्राकृतिक आपदा के कारण, हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है। प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवारजन खोए हैं, संपत्ति खोई हैं, राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है। मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेजना अव्यक्त करता हूं और मैं उन्हें विश्वाद दिलाता हूं, यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है। मेरे प्याने देश स्वासियों, हम जरा आजहदी के पहले के वो दिन याद करें। सैंकडो साल की घुलामी है। हर कालखन संगर्ष का रहा। युवा हो, बुजर्ग हो, किसान हो, महिला हो, आधिवासी हो। उन्होंने गुलामी के खिलाब लंग जंग लड़ते रहें, अभीरत्न जंग लड़ते रहें। इप्यास गवाह हैं कि 1857 के स्वास्त संगराम जिसको हम याद करते हैं। उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आधिवासी छेत्र से जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था। साथियों गुलामी एदा इतना लंबा काल खान जुल्मी शाचत अप्रम पार यातनाएं। सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तरकीव हैं। उसके बावजुद भी उस समय की जन संख्या के हिसापते करिब 40 करोर देश वासी हैं। आजहाजी के पुर्वत 40 करोर देश वासियों ने वो जज़वा दिखाया। वो सामर्थ दिखाया। वो एक सपना लेकर के चले। एक संकल्प लेकर के चलते रहे। जूजते रहे। एकी स्वर्था बंदे बातरम एकी सक्पना था भारत की आजहादी का 40 करोर देश सवासियों ने। और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है। वो हमारे पुर्वच से सिर्फ 40 करोर, 40 करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड करके भैक दिया था। गुलामी की जंजुरों को तोर दिया था। अगर हमारे पुर्वच जिनका खून हमारी रगों में है। आज हम तो 140 करोर है। अगर 40 करोर गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं। अगर 40 करोर आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं। आजहादी लेकर के रह सकते हैं। तो 140 करोर देश की मेरे नागरीक, 140 करोर मेरे परिवार जान। अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते हैं। एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं। कदम से कदम मिलाकर, कंदे से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं। तो चुनोदियां कितनी भी क्यों न हो। अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों न हो। संसाधनों के लिए जूजने की नौबत हो तो भी। अनुक्षुनिदा सुधिगलिगा आगी विस्तारान्यूस यूट्यूब चानल सब्सक्राइब माड़ी। होसा सुधिगला नोटिफिकेशन गागी वैल आइकोन क्लिक माड़ी। लेटिस्ट अप्डेट्स गागी www.vistarannews.com वेबसाइट के विजिट माड़ी।